थोड़ी देर पहले उस माँ बेटी को आपने लाइव सुना, जो उनकी बातें थी वाकई झकझोर करने वाली है और हमने आपसे अपील की थी उस वीडियो को शेयर ना करें और सिर्फ COMMENT करें कि ऐसे बाप को और भी जितने भी घिनौने अपराध ऐसे लोग करते हैं उनके खिलाफ क्या सज़ा होनी चाहिए। हालांकि परिवार खुश नहीं है, फांसी की सज़ा की जो है मांग कर रहे हैं। इस सारे केस में अहम भूमिका निभाने वाले वकील जो है वो मेरे साथ है, बलबीर कुमार जी मेरे साथ रहेंगे। इनके बारे में एक चीज़ हमने सुनी है कि पोक्सो एक्ट के जितने भी केस हैं गरीब परिवारों के ख़ास तौर पर, उनमें ये निःशुल्क जो है उनकी सेवाएं देते हैं, निःशुल्क सेवाएं देते हैं और भी जितना बहुत खर्चा है वही अपनी जेब से लगाते हैं। तो सीधा बलबीर जी से बातचीत करते हैं। बलबीर जी, ये केस जब आया था क्या कहानी थी और कैसे केस जो है आगे बढ़ता गया?
सर ये 2018 का मामला है। 2018 में ये मेरे पास आए थे किसी के रेफरेंस से, तो इन्होंने अपनी सारी बातें बताई कि क्या कैसे कैसे लड़की के साथ एक सगे बाप ने एक 7 साल की लड़की के साथ गलत काम किया। बहुत ही निंदनीय है, बहुत ही मार्मिक है। इससे ज़्यादा समाज का और नैतिक पतन क्या होगा कि एक सगा का बाप अपनी सगी बच्ची के साथ इस तरह का अपराध कर रहा है। तो मैंने इस ट्रायल को पूरा फेस किया है, सावधानी से सारे काम किए हैं, एविडेंस कराई है, गवाहियाँ कराई हैं। हालांकि इसमें मुश्किलें तो काफ़ी आई हैं, बट मैंने अपने गुरुओं के आशीर्वाद के साथ आगे बढ़ता रहा, बढ़ता रहा। तो आज हमें इसमें जो हमने आजीवन कारावास की सज़ा कराई है उसको, प्लस हमने इस विक्टिम को, लड़की को 3 लाख रुपए डीएलएसए ऑफिस से जज साहब ने ऑर्डर किए उसमें।
तो 3 लाख कैसे मिलेंगे उनको?
3 लाख सर, इसमें 80% तो इसकी लड़की की एफडी हो जाएगी और 20% जो है इनको कैश दिया जाएगा।
तो ये जब आया था आपके पास केस, आपको पता लगा कि पैसे तो मिलने नहीं। कई बार होता है ना वकील लोग सोचते हैं यार पैसा नहीं मिलेगा छोड़ पर क्या करेंगे। एक चुनौती ये भी होती है, जैसा कि आप कह रहे हैं मैंने निःशुल्क लड़ा केस, चुनौती ये थी कि उस आरोपी को सज़ा दिला के रखनी है, तो कैसे दिमाग में। और दूसरी बात, कई बार दबाव भी आ जाता है कंप्रोमाइज़ का भी, ऐसे केसों में कंप्रोमाइज़ भी हो जाता है, तो सारा कैसे देखा फिर?
देखिए सर, पहले तो वी आर ह्यूमन बीइंग, पहले तो हम इंसान ही हैं सर। अगर कोई गलत बात हो रही है या कोई कहीं आप देख रहे हैं तो आपका प्रयास रहता है कि नहीं ये गलत है, इसको ठीक किया जाए, इसको संभाला जाए मामले को। अगर इनके साथ गलत हुआ है तो आप भी या कोई भी पब्लिक में से उसको ठीक करने का प्रयास करता है, अच्छा करने का प्रयास करता है। हर जगह ये नहीं कि फ़ीस हो तभी काम करे आदमी, निःशुल्क भी सेवा का, सेवा भाव से काम करना चाहिए। तो सर मैंने यही सीखा अपने सीनियर से, अपने गुरु से कि जहां आप जितना आपसे बन सकता है, हर जगह ज़रूरी नहीं, इनकी पेइंग कैपेसिटी नहीं थी सर, इनके पास पैसा नहीं था, ये किराए पे रहते हैं सर, आदमी सर पे कमाने वाला कोई है नहीं। अगर मैं मैं भी इनसे फ़ीस की डिमांड करूँगा तो फिर सर करेगा कौन? तो यही सोच के सर मैंने इनके साथ पूरी हेल्प, कंधे से कंधा मिला के इनका साथ दिया है।
आज इनके ऑर्डर कराए हैं, उसको 20 साल की सज़ा कराई है। मेरी डिमांड जज साहब से थी कि मैं डेथ पेनल्टी की मेरी मांग थी कि उसको फांसी की सज़ा कम से कम, वो भी कम है। मैं तो कहता हूँ अगर उसको फांसी की सज़ा दी जाए तो उसको बार बार उतार के दोबारा दोबारा लटकाया जाए उस फांसी के फंदे पे, उसको सरे आम चौराहे पे उसको फांसी दी जानी चाहिए थी।
हम्म।
बट जज साहब ने इसमें सिर्फ 20 साल की सज़ा दी है। मैं उससे नाखुश हूँ, मैं कतई इसमें राजी नहीं हूँ, मैं इसकी अपील में जाऊँगा। मेरा प्रयास यही है, यस, मैं हाई कोर्ट में इसके अपील में पूरा प्रयास करूँगा।
हाई कोर्ट में
इनका समर्थन नहीं है बट मैं अपनी पॉकेट से इसके अपील में जाने का पूरा प्रयास करूँगा।
फांसी की सज़ा।
फांसी की सज़ा की डिमांड करेंगे सर हम इसमें।
हम्म। तो ऐसे अ, कुछ और भी केस हैं जो गरीब परिवार के लड़ते हैं?
हाँ जी हाँ जी। एक सर मेरे पास और है एक ये स्टेट, मैं नाम नहीं डिस्क्लोज कर सकता सर। एक ढाई साल की बच्ची के साथ रेप हुआ था और फिर बाद में उस दरिंदे ने, मैं दरिंदा ही बोलूँगा सर उसको, ढाई साल की बच्ची का गला दबा के गर्दन तोड़ दी थी और गर्दन तोड़ने के बाद उसके जूते जराब, वो जो एक घर के बाहर वो रखा होता ना हारा जिसमें हुक्का वगैरह भरते हैं, उसके अंदर उस बच्चे के जूते डाल दिए जलाने के लिए।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
वो केस भी सर मेरे पास है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट लड़ रहा हूँ सर। उसमें जो है आज आज ही में ही लगा हुआ था मेरे पास वो, तो उसमें आज आए थे, उसके पेरेंट्स आए थे, तो उनके साथ भी सर साथ चल रहे हैं, उनकी पूरी हेल्प कर रहे हैं। कोशिश सरकार से यही करूँगा, गुजारिश यही करेंगे कि उनको न्याय दिलाया जाए और कम से कम डेथ पेनल्टी की उसमें मांग और इनको प्लस कंपनसेशन, ताकि ये अपने आप को दोबारा से एस्टेब्लिश कर सके, खड़े हो सके।
को कौन सी कोर्ट से ये फैसला आ रहा है? अभी तीन चार दिन पहले जो आया।
श्री हाँ हाँ जी हाँ जी। इस इस कोर्ट में हमारी एक फास्ट ट्रैक कोर्ट है, श्री सुमित गर्ग जी, बहुत बढ़िया रिलीफ दे रहे हैं, बहुत बोल्ड हैं। मैं तो उनके बारे में जितनी प्रशंसा करूँगा उतनी कम है। एट द स्पॉट काम करते हैं, बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं और काफ़ी सजगता से और लगन से बहुत बढ़िया रिजल्ट दे रहे हैं।
पोक्सो फोर और पोक्सो सिक्स में थोड़ा सा ये कम जानकारी मेरे को भी है, थोड़ा सा बताएँगे दर्शक भी देख लें।
जी जी। जी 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 जी। जी जी जी। देखिए, पोक्सो फोर में डेफिनेशन दोनों अलग है। सेक्शन तीन में इसको बताया गया है, सेक्शन फोर में इसकी कन्विक्शन है। डेफिनेशन जो है इसकी सेक्शन तीन में है, सेक्शन फोर में कन्विक्शन है। इसमें क्या है कि शरीर के किसी भी पार्ट से आपने किसी नाबालिग बच्ची के साथ शरीर का कोई भी पार्ट, उंगली है, माउथ है या उसका माउथ है या किसी पेंसिल से, पेन से आपने उसके प्राइवेट पार्ट पे एंट्री कर दी तो वो रेप में काउंट होगा सर वो। जी, ये तो हो गया सेक्शन फोर। सेक्शन सिक्स जो है उसमें पेरेंट्स या गार्जियन, गार्जियनशिप में बहुत सारे, जैसे दादा आ गया या जिसके पास संरक्षण के पास रह रहे हैं या किसी पुलिस ऑफिसर की कस्टडी में है, अगर वो कोई गलत काम कर देता है तो वो, या रिपीटेड कर देता है, बार बार रेप करना, वो सेक्शन सिक्स में काउंट होता है सर। सेक्शन फाइव में उसकी डेफिनेशन है, सेक्शन सिक्स में उसकी इम्प्रिजनमेंट है सर।
ये भी माना जाए कि आगे ऐसे केस आते हैं आपके पास गरीब परिवारों के, तो उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट आप करेंगे काम?
जी जी। यस सर, बिल्कुल डेफिनेटली, जितना मुझसे बन सकेगा, जब तक मेरी साँसें चल रही हैं, अगर कोई नीडी है, वाकई में नीडी है, जिसके पास पैसा नहीं है, तो मैं हमेशा उनके लिए तैयार खड़ा हूँ। जहाँ मेरी ज़रूरत होगी, पुलिस में, चौकी में, थाने में, अगर मुझे ज़रूरत पड़ी सिस्टम से लड़ने की तो मैं सिस्टम से भी लड़ूंगा सर इसके खिलाफ, बिल्कुल।
अच्छा, इस केस में पुलिस ने अपना सही रोल निभाया था। आमतौर पर पुलिस के ऊपर ही आरोप लगते रहे रहते हैं कि पुलिस सही ढंग से अपना रोल नहीं प्ले करती।
नहीं, इसमें पुलिस ने काफ़ी अच्छा अपना रोल किया है। पुलिस ने, इन्वेस्टिगेशन टीम ने मामले को पूरी तरीके से इन्वेस्टिगेट किया है। जो मौके पे एक वहाँ पर ऑयल की शीशी थी, सरसों का ऑयल था, जो उसने अपने पेनिस पे लगा के बच्ची के साथ गलत काम किया, इवन उसका भी पुलंदा पुलिस ने बनाया था। पुलिस ने बहुत अच्छी भूमिका निभाई है, पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया है। अगर पुलिस ना हो तो मैं ये समझता हूँ कि घर में से जवान बच्चियाँ उठ जाएँ। पुलिस का बहुत अहम रोल है समाज को सुधारने में और समाज को चलाने में। मैं जहाँ तक मैं मानता हूँ पुलिस की बहुत बड़ी भूमिका है हमारे सिस्टम को संभालने में, सुधारने में और समाज को चलाने में।
चलिए, अच्छी बात यह है कि बलबीर जी हमारे साथ लाइव थे और कह रहे हैं कि अगर जो ऐसा कोई काम, पैसे तो भगवान करे ऐसा काम ना हो, लेकिन फिर भी जो परिवार गरीब है, अगर जो उनमें केस ऐसे होते हैं, अगर या कोई वकील भारी भरकम फीस आपसे ले रहा है ऐसे केसों में, तो आप बलबीर जी से का मैं बता दूँ चार सौ अड़सठ चैम्बर नंबर है और पानीपत कोर्ट में ये प्रैक्टिस कर रहे हैं और ऐसे कई केस जो हैं वो लड़ रहे हैं। जैसा कि बता रहे थे कि एक मामला और ढाई साल के बच्चे का है, वो भी ये फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे हैं। उस मामले में बच्ची को मार दिया गया था, उसकी हत्या कर दी थी और ये मामला पानीपत का शहर का ये मामला था। तो बलबीर जी से लाइव हुए हम, लेकिन ये भी नाखुश है इस फैसले से और हाई कोर्ट में अपील करेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट अपील करेंगे कि उस दरिंदे को कम से कम फांसी की सज़ा हो। फांसी की सज़ा नहीं, बार बार उसे उतार कर ऊपर लटकाया जाए, जैसा कि वकील साहब कर रहे हैं। इस इंटरव्यू को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें ताकि हर आम आदमी के पास बलबीर जी का ये इंटरव्यू पहुँच सके और जो नीडी है, जो ज़रूरतमंद है, उनको ज़रूरत मिल सके। VOICE OF PANIPAT के लिए प्रदीप पांचाल के साथ Kulwant Singh.